Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ, मानसिक स्वास्थ्य सब सबके लिए। इसमें आज हम anxiety disorder के लोगों की मदद कैसे करें इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी ऐसे पेशेंट्स हैं या लोग हैं जिन्हें सिवियर anxiety होती है और उनको वो anxiety attacks आते रहते हैं। मेरे पास ऐसे पेशेंट्स के काफ़ी रिलेटिव्स आते हैं और पूछते हैं कि anxiety अटैक आया तो हमने उनके लिए क्या करना चाहिए जिससे उनका ये अटैक कम हो या उनकी सिविरिटी कम हो। इसके लिए मैं आपको कुछ पॉइंट्स आज बताती हूँ। फर्स्ट पॉइंट कि जिन लोगों को anxiety प्रॉब्लम है, अगर उनको कंटिन्यूस anxiety रहती है और अटैक्स आते हैं, अगर एक अटैक आपके सामने अगर आया है तो आप उनके साथ बैठे उन्हें सपोर्ट दें। दूसरा यानी कि उनको क्या प्रॉब्लम हो रहा है, क्या वो फिलहाल फील कर रहे हैं, ये उनसे बात करें। जैसे काफ़ी लोगों को घबराहट होती है, बेचैनी होती है, एक जगह वो बैठ नहीं सकते, रेस्टलेसनेस होता है या सांस फूलती है, तो वो उन्हें एक्सप्लेन करने के लिए बोले कि आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है। उसके साथ साथ अगर उन्हें कोई मेडिसिन्स चल रहे हैं तो उन्हें वो मेडिसिन्स घबराहट कम करने के लिए मेडिसिन दिए जाते हैं, वो एक मेडिसिन उनको हाथ में दे और बोले कि वो अपने पास यानी खा लीजिए, ताकि उनका वो अटैक या सिविरिटी कम हो जाए। अगर आपको ये दिख रहा है कि बार-बार उनको ये अटैक्स आ रहे हैं तो उन्हें साइकेट्रिस्ट के पास जाने की सलाह दें। हो सके तो आप अपॉइंटमेंट लेके उन्हें साथ लेके जाएं, ताकि उन्हें ये जो प्रॉब्लम्स हो रहे हैं इसका कुछ तो भी सोल्यूशन निकले। अब ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो उनके साथ हमने नहीं करनी चाहिए, यानी कि अगर उन्हें वो अटैक आ रहा है और हम उनके सामने बात कर रहे हैं कंटिन्यूअस, तो ये ना करें। उनके साथ सिर्फ बैठे रहे, सिर्फ उनको सपोर्ट दे। दूसरा यानी उन्हें डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश हम करते रहते हैं, लेकिन वो डिस्ट्रैक्शन यानी ज़बरदस्ती की बड़बड़ ना हो या अननेसेसरी उन पे ब्लेम हम ना करें। काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो उनको कंटिन्यूअस गिल्टी फील करवाते हैं कि ये तुम्हें प्रॉब्लम हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, ऐसा होना नहीं चाहिए, अपने आप को डाइवर्ट करो, ऐसी अननेसेसरी सलाह देते हैं उनसे, उसकी वजह से उनकी anxiety और बढ़ जाती है। उनके सामने कंटिन्यूअस ये भी ना बोले कि क्या तुझे ट्रीटमेंट चल रही है, कितने साल तक ये ट्रीटमेंट चलेगी, कब तेरा प्रॉब्लम सॉल्व होगा, ये चीज़ें भी उनके सामने ना बोले, इससे भी उनकी anxiety बढ़ जाती है।
और इसके साथ साथ उन्हें हमने मेडिसिन लेने के लिए मोटिवेट करना चाहिए, कंटिन्यूटी रखने के लिए मेडिसिन में मोटिवेट करना चाहिए, डॉक्टर से प्रॉपर फॉलोअप ले इसके लिए भी हमने उन्हें मोटिवेट करना चाहिए, ताकि ये जो प्रॉब्लम्स है ये उनके कंट्रोल में आ जाए और उन्हें तकलीफ़ ना हो। इसके साथ साथ अगर उन्हें कोई हॉबीज़ है या फिर उन्हें एक आधी चीज़ करने में मज़ा आ रहा है या मज़ा आता है तो वो उन्हें करने के लिए एनकरेज करना चाहिए। यानी अगर ये anxiety अटैक आया है और अगर हम उन्हें एक आधी उनका फेवरेट सॉन्ग हम प्ले करें या फिर एक आधी उनकी फेवरेट मूवी चल रही है उसे हम उनको प्ले करें तो शायद इनके प्रॉब्लम्स कम हो जाए। तो ये कुछ चीज़ें थी, ये कुछ टिप्स थी जिससे हम anxiety जिनको अटैक्स आते हैं या कंटिन्यूस anxiety रहती है उन लोगों की मदद कर सकते हैं। इसके लिए अधिक जानकारी आपको चाहिए हो तो आप हमारे Kelkar Tulankar psychiatry nursing home के कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine five zero three three zero nine six one nine. नमस्ते।